हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल MDK education पर। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो हमारी रहेगी super GK series third. Previous जो दो वीडियो मैंने डाली हैं उस पर आप लोगों ने काफ़ी सारा प्यार बरसाया है, उन दोनों पर काफ़ी अच्छे आपके कमेंट्स आए हैं और आप लोगों ने बहुत सारे लाइक किए हैं वीडियो को। तो ये देख के सच में दिल से खुशी होती है, आप लोगों के लिए कुछ अच्छा करने को मन करता है। आप बस ऐसे ही अपना सपोर्ट बनाते रहिए, आपको डेली की डेली ऐसा अच्छा मटेरियल मिलता रहेगा यहाँ पे, ठीक है। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लेना ताकि वीडियो आप तक पहुँचने में देरी ना हो, बिल्कुल टाइम टू टाइम आपके पास पहुँच जाए। तो फ्रेंड्स चलिए आज की वीडियो के बारे में मैं आपको थोड़ा सा शॉर्ट में बता देता हूँ कि इसमें आपको क्या देखने को मिलेगा। इसमें फ्रेंड्स आपको जीके क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे और उनमें दो चुनिंदा क्वेश्चन होंगे वो करंट अफेयर्स के होंगे, साथ साथ आपका करंट अफेयर भी थोड़ा थोड़ा कवर करते चल रहे हैं। उसके अलावा आपको एक क्वेश्चन होमवर्क के लिए दूंगा। कल जो मैंने एक क्वेश्चन आपको होमवर्क के लिए दिया था उसका आज आपको आंसर बताऊंगा और उन तीन बच्चों के नाम जिन्होंने इसका सही आंसर दिया। तो फ्रेंड्स चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, विश्व मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है? विश्व मानवाधिकार दिवस हर साल 10 दिसंबर को मनाया जाता है फ्रेंड्स। 10 दिसंबर इसका राइट आंसर होगा। इस साल भी यह 10 दिसंबर को ही मनाया जाता है। और इसके बारे में कुछ पॉइंट आपको मैं बता देता हूँ। इसका जो प्रतीक चिन्ह है वो मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। विश्व मानवाधिकार का जो प्रतीक चिन्ह है ये है। ये जो प्रतीक चिन्ह है ये 23 सितंबर 2011 को न्यूयॉर्क में उद्घाटित किया गया था। उसके अलावा जो विश्व मानवाधिकार दिवस है वो कब से मनाना प्रारंभ किया गया है? विश्व मानवाधिकार दिवस कब से मनाना प्रारंभ हुआ? 1948 से यहाँ पे ये मनाना प्रारंभ हुआ फ्रेंड्स। उसके अलावा एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बनता है कि जो 10 दिसंबर को विश्व मानवाधिकार दिवस के अलावा भी एक दिवस और मनाया जाता है, उसका क्या नाम है? वो भी आपके एग्जाम में आ सकता है, तो उसका नाम आप नोट डाउन कर लीजिए, जीव अधिकार दिवस। जीव अधिकार दिवस भी विश्व मानवाधिकार के साथ ही 10 दिसंबर को मनाया जाता है। फ्रेंड्स आप, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप जब भी इस वीडियो को देखें पूरे अपने आप को देख लेना कि आप कंफर्टेबली हैं, जब आपको फ्री टाइम हो इस वीडियो को देखना, और साथ में एक कॉपी पेन लेके बैठना, क्योंकि बहुत सारे पॉइंट्स मैं आपको बताता चलता हूँ हर एक क्वेश्चन के बारे में जो आपको नहीं पता होते या कुछ को पता भी होते हैं तो कोई बात नहीं, आपका रिवीजन हो जाता है। तो जो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं बताऊं उनको आप कॉपी में नोट डाउन करते चला करो, उनसे भी आपके क्वेश्चंस बन सकते हैं। यहाँ पे अगर हम 10 क्वेश्चन भी करते हैं तो उनके आपके 30-40 क्वेश्चन यहाँ पे कवर हो जाते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। तो सेकंड क्वेश्चन की ओर चलते हैं। सार्क का मुख्यालय, सार्क का मुख्यालय कहाँ पे है, सेकंड क्वेश्चन में पूछा गया है। इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा option A, Kathmandu Nepal. Kathmandu Nepal में सार्क का मुख्यालय है। अब हम बात करते हैं सार्क। सार्क की फुल फॉर्म क्या है? सार्क की फुल फॉर्म है South Asian Association for Regional Cooperation. South Asian Association for Regional Cooperation. अगर हम हिंदी में इसे कहें तो हिंदी में सार्क को दक्षेस के नाम से भी जाना जाता है। हिंदी में इसको दक्षेस बोला जाता है। ये दक्षेस इसकी शॉर्ट फॉर्म है। अगर हिंदी में इसकी फुल फॉर्म करें तो इसका पूर्ण जो रूप होगा वो होगा दक्षिण एशियाई क्षेत्र सहयोग सम्मेलन।
और जो दक्षेस यानी कि सार्क का जो संगठन हुआ था, सार्क का गठन हुआ था, वो कब हुआ था? 8 दिसंबर 1985 को इसका गठन हुआ। 8 दिसंबर 1985, आप नोट डाउन कर लेना, सार्क का गठन हुआ, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। और उसके अलावा इसका गठन कहाँ पे हुआ? इसका गठन हुआ बांग्लादेश की राजधानी ढाका में। बांग्लादेश ढाका में सार्क का गठन हुआ, जबकि इसका मुख्यालय है काठमांडू नेपाल। ये आप डिफरेंस ध्यान से नोट कर लेना, इसको ध्यान से माइंड में रख लेना आपने कि इसका गठन तो हुआ बांग्लादेश ढाका में, जबकि इसका मुख्यालय है काठमांडू नेपाल में। अब इसके सार्क के सदस्य देश कितने हैं, सार्क के टोटल कितने सदस्य हैं, कितने सदस्य देश हैं? तो यहाँ पे मैं बात करूँ तो सार्क के कुल 8 सदस्य देश हैं, जिनके नाम मैं आपको बता देता हूँ, नोट डाउन करते चलना। अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, भारत, नेपाल, मालदीव, पाकिस्तान और श्रीलंका। ये 8 सदस्य देश हैं सार्क के। क्योंकि क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकता है, आपको ती-, चार ऑप्शन दिए मिलेंगे, ऊपर पूछा मिलेगा कि इनमें से कौन सा एक देश सार्क का सदस्य नहीं है। तो अगर आपको ये आठों के नाम मालूम है तो आप क्वेश्चन को अच्छे से अटैम्प्ट कर सकते हो, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है यहाँ से। उसके अलावा एक क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि सार्क का नवीनतम सदस्य कौन सा देश बना है। तो जो सार्क का नवीनतम सदस्य है वो बना अफगानिस्तान। कब बना? 2007 में अफगानिस्तान इसका सबसे नया सदस्य बना है सार्क का। तो फ्रेंड्स, वीडियो आपको कैसी लग रही है अभी कमेंट कीजिए नीचे कि आपको ये तरीका अच्छा लग रहा है या नहीं। I think आपको काफ़ी वीडियो पसंद आ रही होगी। तो इसी बात पे आज की वीडियो का हम टारगेट रखते हैं, कुछ ज़्यादा टारगेट नहीं, 150 लाइक ही हम इसका टारगेट रखते हैं। और मैं ये बात आपसे भी बोलता हूँ कि आप अपना टारगेट बना के चला करो, भले ही आप अपना टारगेट छोटा बनाओ लेकिन बनाओ और उसको कंप्लीट करने में पूरी एनर्जी लगा दो अपनी। जब आपका टारगेट कंप्लीट होने लग जाए, आप धीरे-धीरे अपने टारगेट को बड़ा करते चलना फिर, ठीक है। आपका जो जीवन जीने का है नज़रिया बदल जाएगा, आपकी लाइफ बदल जाएगी अगर आप इस बात को फॉलो करोगे फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा थर्ड क्वेश्चन कि गुरुदेव के उपनाम से किन्हें जाना जाता है। गुरुदेव के उपनाम से किन्हें जाना जाता है? इनमें से आपका राइट आंसर होगा वो होगा रविन्द्रनाथ टैगोर। I think आप में से सभी को इसका क्वेश्चन का आंसर मालूम होगा, लेकिन इसके बारे में जो मैं बात बताने वाला हूँ वो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। गुरुदेव और गुरुजी, ये जो दो एग्जाम में जो क्वेश्चन आते हैं ये काफ़ी पजल करते हैं हमको। एक तो होता गुरुदेव, एक गुरुजी। तो गुरुदेव के नाम से जो जाना जाता है वो है रविन्द्रनाथ टैगोर को, और गुरुजी के नाम से जाना जाता है एम एस गोलवलकर को। ये डिफरेंस आप याद रखना, आपका ये क्वेश्चन कभी भी एग्जाम में गलत नहीं होगा। उसके अलावा कुछ एक दो और इम्पोर्टेंट बातें आपको बता देता हूँ। गुरुदेव का नाम आपको बताया रविन्द्रनाथ टैगोर के नाम को इस नाम से जाना जाता है। उसके अलावा रविन्द्रनाथ टैगोर को एक और नाम से भी जाना जाता है, कवि गुरु। कवि गुरु के नाम से भी इन्हें जाना जाता है रविन्द्रनाथ टैगोर को, ठीक है। उसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स और याद रखना आप कि जो रविन्द्रनाथ टैगोर थी उनकी जन्म कब हुआ था? उनका जन्म हुआ था सात मई 1861 को और उनकी मृत्यु हुई थी सात अगस्त 1941 को। दोनों कोलकाता में, जन्म भी इनका कोलकाता में हुआ और मृत्यु भी इनकी कोलकाता में ही हुई फ्रेंड्स। उसके अलावा रविन्द्रनाथ टैगोर के बारे में, इनकी उपलब्धियों के बारे में चर्चा करते हैं अभी कि क्या क्या क्वेश्चन और बन सकते हैं। तो जो रविन्द्रनाथ टैगोर हैं, जनगण मन के रचयिता हैं, आपको पता है हमारा राष्ट्रीय गान की रचना जनगण मन की रविन्द्रनाथ टैगोर ने की थी। उसके अलावा गीतांजलि एक किताब है जिनके लेखक हैं, गीतांजलि के लेखक हैं रविन्द्रनाथ टैगोर। पहला नोबेल पुरस्कार लेने वाले पहले भारतीय, नोबेल पुरस्कार लेने वाले पहले भारतीय हैं, वो भी रविन्द्रनाथ टैगोर ही हैं। और आमार सोनार बांग्ला जो एक बांग्लादेश का राष्ट्रगान है, ये गीत है, ये किसने रचा, इसके रचयिता भी गुरुदेव ही हैं। आमार सोनार बांग्ला जो कि आजकल बांग्लादेश का राष्ट्रगान है, इसकी रचना भी रविन्द्रनाथ टैगोर ने ही की। तो ये कुछ पॉइंट्स आपको ध्यान रखने हैं, ठीक है फ्रेंड्स। इस जो ये आपको इसकी पीडीएफ में मिल जाएगी। अगर आप इसकी पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से, टेलीग्राम चैनल से उसको डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप वो सारी पीडीएफ पा सकते हैं, बिल्कुल फ्री, फ्री ऑफ कॉस्ट सारी पीडीएफ आपको मिलेंगी, कोई भी आपका एक भी पैसा नहीं लगेगा, ठीक है। फोर्थ क्वेश्चन ये और अगर हम चलते हैं तो फोर्थ क्वेश्चन है कि अस्त्र जो प्रक्षेपास्त्र है वो क्या है, हवा से हवा मार करने वाला है, उसकी वो मार कहाँ करता है, हवा से हवा है, सतह से सतह, ऑप्शन दिए गए हैं। तो जो अक्सर अस्त्र जो प्रक्षेपास्त्र है, प्रक्षेपास्त्र का मतलब यानी कि मिसाइल, जो अस्त्र मिसाइल है वो हवा से हवा मार करने वाली मिसाइल है फ्रेंड्स। अस्त्र हवा से हवा मार करने वाली मिसाइल है। और इसके बारे में और कुछ पॉइंट्स आप यहाँ पे याद रखना कि जो अस्त्र की रेंज है यानी कि मार्क क्षमता, ये कितनी रेंज रखता है, 10 से लेके 40 किलोमीटर के दायरे में इसकी रेंज है। इतने में ये किसी भी दुश्मन को तहस नहस कर सकता है। और इसका पहला परीक्षण कब किया गया था, ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। इसका पहला परीक्षण आप नोट डाउन कर लीजिए, मई 2003 में इसका पहला परीक्षण किया गया, मई 2003 में। यहाँ पे मेरी राइटिंग अच्छी नहीं आ रही होगी फ्रेंड्स, अभी आपके लिए इतनी फैसिलिटी यहाँ पे अवेलेबल नहीं है, ओनली एंड ओनली मैं फ़ोन को यूज़ करता हूँ वीडियो बनाने के लिए। तो आप अभी थोड़ा सा कोऑपरेट करना, धीरे धीरे हम एक पैड खरीदेंगे, राइटिंग पैड, उससे आपको बिल्कुल अच्छे से वीडियो मिलेंगे। फिर थोड़ा सा बस आप धैर्य बनाए रखना, कोऑपरेट करना वीडियो को। तो जो इसका पहला परीक्षण था वो किया गया मई 2003 में। कहाँ पे किया गया? ये किया गया उड़ीसा में चांदीपुर, चांदीपुर उड़ीसा में इसका पहला परीक्षण किया गया मई 2003 को। तो चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम चलते हैं, उससे पहले आपको गुरुदेव जो है, गुरुदेव का यानी कि रविन्द्रनाथ टैगोर का एक शॉर्ट फोटो दिखा देता हूँ आपको। ये है रविन्द्रनाथ टैगोर। ये फोटो मैं आपको इसलिए दिखाता हूँ कि जो हम देखते हैं ना वो हमारे माइंड में सेव हो जाता है, यानी कि जो विजुअल मेमोरी, हमारा जो माइंड है वो विजुअल मेमोरी को ज़्यादा टाइम तक सेव रखता है, तो इससे आपको याद रखने में काफ़ी आसानी होती है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम चलते हैं तो ये जो नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्थ क्वेश्चन, प्रार्थना समाज के संस्थापक पूछा गया है कि कौन है। तो जो प्रार्थना समाज के संस्थापक हैं, यहाँ पे आपको ऑप्शन दिए गए हैं ए बी सी डी, तीन ऑप्शन दिए गए हैं। तो प्रार्थना समाज की स्थापना किसने की थी? इन दो ने की थी। एक तो थे आत्माराम पांडुरंग और दूसरा गोविंद रानाडे। इन दोनों ने प्रार्थना समाज की स्थापना की थी, लेकिन ज़्यादातर क्वेश्चन में आपका आत्माराम पांडुरंग देखा मिलता है। अगर दूसरा भी नाम है तो इसमें आपका राइट आंसर होगा ए और बी दोनों। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। प्रार्थना समाज की स्थापना इन दोनों ने मिलकर की थी, आत्माराम पांडुरंग और गोविंद रानाडे। इन दोनों के फोटो मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए ये जो लेफ्ट में है ये है आत्माराम पांडुरंग, आत्माराम पांडुरंग ये हैं, और गोविंद रानाडे जो ये राइट में आपको दिख रहे हैं, गोविंद रानाडे ये हैं। तो इसके बारे में और कुछ आप जो डिटेल्स हैं वो नोट डाउन कर लीजिए। प्रार्थना समाज की स्थापना कहाँ पे की गई थी? अगर ये क्वेश्चन आए तो प्रार्थना समाज की स्थापना इन दोनों ने बम्बई में की थी 31 मार्च अठारह सौ सड़सठ को। 31 मार्च अठारह सौ सड़सठ आप यहाँ पे नोट डाउन कर लीजिए। उसके अलावा प्रार्थना समाज का उद्देश्य क्या था? इसका उद्देश्य था धार्मिक और सामाजिक सुधार करना समाज में। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा सिक्स्थ क्वेश्चन कि मलेशिया का राष्ट्रीय खेल क्या है? मलेशिया का राष्ट्रीय खेल क्या है? तो इसका जो राइट आंसर यहाँ पे चार ऑप्शंस में से होगा वो होगा ऑप्शन बी। राइट आंसर इसका बैडमिंटन है कि मलेशिया का राष्ट्रीय खेल बैडमिंटन है। अब फ्रेंड्स ये तो हो गई थोड़े से छोटे लेवल के क्वेश्चन की बात। अगर क्वेश्चन का लेवल थोड़ा सा बढ़ा दिया जाए तो आपके ऑप्शन में क्या होगा, बैडमिंटन नहीं दिया मिलेगा, उसकी जगह आपको ये ऑप्शन मिलेगा सेपक ताकराव, और उसके अलावा आपको एक ऑप्शन मिलेगा इनमें से कोई नहीं। तो वहाँ पे आप फटाक से ऑप्शन डी लगा के चले आओगे, जो कि आपका गलत हो जाएगा। तो फ्रेंड्स आपका मैं एक बार क्वेश्चन का लेवल के हिसाब से आपको समझा देता हूँ कि जो मलेशिया का राष्ट्रीय खेल है वो है सेपक ताकराव, लेकिन जो ये खेल है ये एक बैडमिंटन की तरह खेल है, तो इसको कॉमन में बैडमिंटन ही बोल दिया जाता है। अगर ऑप्शन में बैडमिंटन नहीं है, सेपक ताकराव है, तो आप यही लगा के आओगे सेपक ताकराव, ठीक है। ये इसका राष्ट्रीय खेल है। इसका जो थोड़ा सा फोटो है वो मैं आपको दिखा देता हूँ कि जो इसके प्लेयर हैं वो कुछ ऐसे दिखते हैं खेलते हुए। ये एक सेपक ताकराव जो खेल है खेलते टाइम की एक पिक है जो पिक्चराइज की गई है, शूट की गई है वहाँ पे। ये आप देख सकते हो कि किस प्रकार ये खेल खेला जाता है सेपक ताकराव, जिसको कॉमन में बैडमिंटन के नाम से बोल दिया जाता है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा सेवेंथ क्वेश्चन। सेवेंथ क्वेश्चन की और अगर हम चलते हैं तो सेवन्थ क्वेश्चन है, एड्स की फुल फॉर्म क्या है? एड्स की फुल फॉर्म काफ़ी कॉमन क्वेश्चन है ये, हर बार हर एग्जाम में पूछा जाता है, आपको बिल्कुल याद होना चाहिए। तो एड्स की फुल फॉर्म है acquired acquired immuno deficiency syndrome, acquired immuno deficiency syndrome. और ये किस वायरस के कारण होती है? ये होती है एच I V virus, जो कि बहुत ही खतरनाक है। और उसके अलावा जो एड्स है, एड्स डे भी मनाया जाता है, वो भी आपको याद होना चाहिए। एड्स से रिलेटेड कुछ बातें हैं। एड्स डे कब मनाया जाता है? एक दिसंबर को एड्स डे मनाया जाता है फ्रेंड्स, ठीक है। और इस बार जो एड्स दिवस मनाया गया एक दिसंबर को, उसकी थीम क्या थी? तो ये भी आपको पता होना चाहिए। उसकी थीम थी नो your status, ये उसकी थीम थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम और चलते हैं तो वह है एट्थ क्वेश्चन, दक्षिण अफ्रीका की मुद्रा क्या है? दक्षिण अफ्रीका की मुद्रा क्या है? तो जो दक्षिण अफ्रीका की मुद्रा है वो है रैंड। रैंड दक्षिण अफ्रीका की मुद्रा है। काफ़ी कॉमन क्वेश्चन है, हर बार एग्जाम में पूछा जाता है, लेकिन इतना आसान भी नहीं है। दक्षिण अफ्रीका की मुद्रा है रैंड, आप इसको याद कर लीजिए। उसके अलावा इसकी जो कैपिटल्स हैं वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस दक्षिण अफ्रीका की एक, कोई एक कैपिटल नहीं है, इसकी तीन तीन कैपिटल हैं। ये आप यहाँ पे नोट डाउन कर लेना ज़रूर। इसकी तीन कैपिटल हैं, केपटाउन, प्रिटोरिया और ब्लूमफोंटेन। केपटाउन, प्रिटोरिया और ब्लूमफोंटेन, इसकी तीन कैपिटल हैं। उसके अलावा दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति कौन हैं जो फिलहाल हैं? दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति हैं सीरिल रामफोसा। सीरिल रामफोसा, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, आप नोट डाउन कर लेना इसको। सीरिल, सीरिल रामफोसा इसके राष्ट्रपति हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की और हम चलेंगे अब। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन जो होगा वो है नाइन्थ क्वेश्चन, टीबी रोग होता है इनमें से किसके कारण? तो ऑप्शन दिए गए हैं आपके यहाँ पे चार, तो इनमें से आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, टीबी रोग बैक्टीरिया से होता है। और उस बैक्टीरिया का नाम क्या है जिसकी वजह से टीबी रोग होता है? उस बैक्टीरिया का नाम है माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस। माइकोबैक्टीरियम, माइकोबैक्टीरियम मैं यहाँ पे लिख देता हूँ एक बार, आप इसको नोट डाउन भी कर लेना। माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस, ट्यूबरक्लोसिस की स्पेलिंग तो आपको पता ही होगी, ट्यूबरक्लोसिस, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस की वजह से ये बैक्टीरिया है, इसकी वजह से टीबी होता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा होगा वो है टेंथ क्वेश्चन कि ग्रैमी पुरस्कार किस क्षेत्र में दिए जाते हैं? ग्रैमी पुरस्कार किस क्षेत्र में दिए जाते हैं? आपका इनमें से राइट आंसर होगा संगीत क्षेत्र में। संगीत क्षेत्र में ग्रैमी पुरस्कार हर साल दिए जाते हैं। और जो इस जो साठवें ग्रैमी पुरस्कार दिए गए दो हज़ार सोलह और सत्रह के बीच, जो सातवें ग्रैमी पुरस्कार, साठवें, सॉरी सातवें बोल गया मैं, साठवें ग्रैमी पुरस्कार दिए गए, वो किस, उसमें एल्बम ऑफ द ईयर 2017 ये पुरस्कार किसको मिला है?
यानी अक्टूबर 2016 से लेकर सितंबर 2000 तक जो पुरस्कार मिले हैं इनके का, कामों की वजह से एल्बम ऑफ द ईयर पुरस्कार किसको मिला है? तो इसका राइट आंसर होगा होगा ब्रूनो मार्स। तो ब्रूनो मार्स ये नाम भी आप यहाँ पे नोट डाउन कर लीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट नाम है। क्वेश्चन ये एग्जाम में बार बार पूछा जाता है ग्रैमी पुरस्कार के बारे में। एल्बम ऑफ द ईयर का अवार्ड मिला है ब्रूनो मार्स को, ठीक है। और इसके अलावा ये जो ग्रैमी पुरस्कार हैं वो किस एकेडमी द्वारा दिए जाते हैं? तो ये दिए जाते हैं द रिकॉर्डिंग, द रिकॉर्डिंग नाम की एक एकेडमी है, द रिकॉर्डिंग, इस एकेडमी द्वारा ये पुरस्कार दिए जाते हैं। तो ये आप नोट डाउन कर लेना, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम और चलेंगे वो है इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ क्वेश्चन। ये जो दो क्वेश्चन है करंट अफेयर्स से लिए गए हैं। लास्ट के दो क्वेश्चन मैं हमेशा वीडियो में करंट अफेयर्स के लेता हूँ, जिससे आपकी करंट अफेयर भी थोड़ी थोड़ी कवर अप होती रहे। उसके अलावा मैं वीकली एक वीडियो करंट अफेयर पे डालता रहूँगा, वीक में एक वीडियो आपको करंट अफेयर्स की मिलेगी। तो चलिए इलेवेंथ क्वेश्चन को देखते हैं। हाल ही में युवा नाट्य समारोह के छठे संस्करण का उद्घाटन कहाँ किया गया है? आपके चार ऑप्शन दिए गए हैं, मुंबई, नई दिल्ली, चेन्नई और कोलकाता। तो इनमें से आपका राइट आंसर होगा वो होगा नई दिल्ली, यानी कि आंसर बी आपका राइट होगा यहाँ पे। तो हाल ही में जो युवा नाट्य समारोह है वो नई दिल्ली में उनका उद्घाटन हुआ छठे संस्करण का। अब आपको युवा नाट्य समारोह, इसको नाम, इसके नाम को देखते ही आपको याद, आपको थोड़ा सा अंदाज़ा हो गया होगा कि ये युवा से रिलेटेड है, यानी इसमें जो ये जो इनमें पुरस्कार दिए जाते हैं, ये जो नाट्य समारोह किया जाता है, ये इसमें पुरस्कार किसको दिए जाते हैं? तो जो हमारे यंग डायरेक्टर्स होते हैं उनको इस समारोह में अवार्ड दिए जाते हैं, उनके लिए ये समारोह किया जाता है। यंग डायरेक्टर्स यानी कि जो नई नई मूवीज़ बनाते हैं या सीरियल्स बनाते हैं वो यंग डायरेक्टर्स, उनके लिए ये उद्घाटन समारोह किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेल्थ क्वेश्चन। ट्वेल्थ क्वेश्चन है, हाल ही में किस ट्रांसजेंडर महिला ने मिस यूनिवर्स 2018 प्रतियोगिता में भाग लिया? काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, आपके एग्जाम में ज़रूर आ सकता है। मैं कहता हूँ कि पूरी पूरी पॉसिबिलिटी है, बहुत ही अमेजिंग क्वेश्चन है ये कि हाल ही में किस ट्रांसजेंडर महिला ने मिस यूनिवर्स 2018 प्रतियोगिता में भाग लिया। तो इसका जो राइट आंसर होगा यहाँ पे वो होगा option C, Angela Ponce. Angela Ponce ने मिस यूनिवर्स 2018 प्रतियोगिता में भाग लिया। उनकी फ़ोटो मैं आपको दिखा देता हूँ। एंजेला पोंसे, ये है एंजेला पोंसे, आप देख सकते हो, the first transgender woman in Miss Universe 2018। तो ये आपको याद हो गई होगी आई थिंक. इमेज मैं इसलिए दिखाता हूँ कि आपके माइंड में एक पिक्चर सेव हो जाए, जब भी ये क्वेश्चन आए तो आपको एक पिक्चर अपने माइंड में दिख जाए, ठीक है। तो इससे आपको क्वेश्चन याद करने में बहुत ही आसानी होती है। उसके अलावा एक और क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है, एक और क्वेश्चन ये बन सकता है कि जो मिस यूनिवर्स 2018 की प्रतियोगिता हुई है उसमें विजय किसने की है, यानी कि उसमें विनर कौन रही है। तो जो मिस यूनिवर्स 2018 बनी है वो बनी है कैट्रियोना ग्रे। कैट्रियोना ग्रे जिनकी ये फ़ोटो है, यहाँ पे देख सकते हो आप, ये है कैट्रियोना ग्रे, ये मिस यूनिवर्स 2018 बनी है। तो फ्रेंड्स आज के हमारे ट्वेल्थ क्वेश्चन कंप्लीट हुए। कल का जो होमवर्क दिया था उसका आंसर अब आपको बता देता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका कल का होमवर्क दिया था मैंने, वो दिया था तूती हिंद किसे कहा जाता है? तूती हिंद किसे कहा जाता है? इसका लगभग आप सभी ने इसका राइट आंसर दिया है कि ऑप्शन सी अमीर खुसरो इसका राइट आंसर है और आप सभी ने अमीर खुसरो इसका नाम दिया है। लेकिन मैंने आपसे वादा किया था कि तीन ही कमेंट्स मैं यहाँ पे आपकी शो करूँगा, तो वो तीन बच्चों के नाम मैं आपको बता देता हूँ जिनने इसका राइट आंसर दिया है। वैसे आप सभी ने दिया है, लेकिन मैंने तीन की कमेंट पिक कर पाया हूँ। उनमें से पहले हैं कुलदीप सोनी, जिन्होंने इसका राइट आंसर दिया है। दूसरे हैं मोंटी कुमार, इन्होंने भी इसका पूरा एक्सप्लेन से इस आंसर को बताया है। आपको मैं कहता हूँ हर स्टूडेंट को कमेंट में करना चाहिए। कमेंट में जब भी आप करते हो तो जो आप लिखते हो वो आपके माइंड में सेव हो जाता है। देखिए इन्होंने पूरा यहाँ पे बता रखा है कि जिन्होंने तबले का आविष्कार किया था अमीर खुसरो, उनको मिला है। उसके अलावा जो गौरव गैंगवोर हैं, इन इस नाम से इनका नाम है गौरव गैंगवोर, इन्होंने भी इसका बिल्कुल राइट आंसर दिया है ऑप्शन सी, और इन्होंने बोला I love very much. तो फ्रेंड्स आपको बहुत बहुत धन्यवाद हमारा हौसला बढ़ाने के लिए। आप ऐसे हौसला बढ़ाते हो तो हमें इनर मोटिवेशन मिलता है और आपके लिए अच्छे से अच्छा कंटेंट प्रोवाइड कराते हैं। तो फ्रेंड्स देख लीजिए आपका आज का होमवर्क क्या है। आज का होमवर्क है आपका चाँद तारा किस देश का राष्ट्रीय प्रतीक है। आपके चार ऑप्शन यहाँ पे दिए गए हैं, इनमें से आपको राइट ऑप्शन आंसर में बताना है। कमेंट कीजिए आप अपना आंसर कि इनमें से आपका आंसर क्या होगा। इस जो क्वेश्चन है इसका आंसर मैं आपको कल वीडियो में बताऊंगा, कल की वीडियो में। और आपके जो तीन स्टूडेंट्स के नाम हैं वो भी मैं यहाँ पे शो करूँगा बिल्कुल आज की तरह जो इसका राइट आंसर देंगे फ्रेंड्स। तो कमेंट कीजिए और वीडियो बताइए आपको कैसा लगा, आपको अच्छा लगता है या कैसा लगता है। आप अपनी राय कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। कमेंट सेक्शन आप ही के लिए बिल्कुल फ्री है, कोई पैसा आपका लगने वाला नहीं है। उसके अलावा चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हो अगर नए हो तो, और I think आपने कर रखा होगा। जो मेन बात है वो मैं यहाँ पे आपको एक बताना चाहता हूँ कि आप नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर प्रेस कर लेना, ताकि जब भी मैं नेक्स्ट वीडियो डालूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए और आप विद इन सेकेंड्स वीडियो को देख लो। कहीं ये ना हो कि वीडियो आज डाली जा रही है और आपको एक हफ्ते बाद मिल रही है। तो इसका सॉल्यूशन यही है कि आप नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर प्रेस करके रखा करो, ठीक है। और वीडियो को यार ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करो, जिससे कि हमारा भी उत्साह बढ़े, हमें भी लगे कि हम आपके लिए कुछ अच्छा कर रहे हैं। तो आप प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करो। ये वीडियो आप, आपके लिए है, आपकी वीडियो है, आप जितना ज़्यादा शेयर करोगे आपके लिए ही फ़ायदा है उतना ही, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो हम करेंगे कल की वीडियो में, इस क्वेश्चन का आंसर आपको दूंगा नेक्स्ट वीडियो में। तो इसकी पीडीएफ जो है, इस वीडियो की पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हो TELEGRAM ग्रुप से, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप सारी पीडीएफ वहाँ पे आपकी अवेलेबल हैं। तो फ्रेंड्स ओके बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।